लिए पुलिस चेत्र आधिकारी ने किया खुलासा दो अभियूकत गिरफतार, पुलिस अधिक्षक एवं अपर पुलिस अधिक्षक के कुशल नेटिक में भेजोय कोटवाली पुलिस ने लापता युगक की हद्व्या की गुत्की को सुलजाते उए दो अपराधियों को गि कि आठ जुलाई की सुभा अतरासी गाउं में रहने वाले सुल्तान सिंग ने सूचना दी कि उसके पुत्र हारून को गाउं कही रगुनंदन एवं हरी बुलाकर ले गए थे लेकिन वे लोटकर नहीं आया जिस पर थाना प्यभारी ने दोनों को पूस्ताज के नहीं थाना ब अकल दिना 9.07.2020 को सुभा ग्राम अतरासी के सुल्तान ने खाने प्या के असिचो को सुचना दिया कि साथ मेरा लड़का बिगत रात से कहीं गायव है मिल नहीं राइस सुचना पर तत्काल पुलिसों है पहुंची है अतरासी गाउं में पहुंची है पहुंचने के बाद जब इनको यह पता लगा कि उस गाउं के हरी और रगुनांदन के साथ यह लड़का साम को गया है लेकिन वापस घर नहीं इस आधार को अशेचो भजोई जारा उन दोनों लोगों को पूस्ताच के लिए थाने पर बुला लिया गया जब थाने पर पूस्ताच किया गया त तो लगुनांदन ने पताया कि साथ हम लोगों ने उसको मिलके मार दिया है कि इसी के लिए आज हम लोग साम को निकले और हारुन को साथ में बुला के लेके गया टालते हुए और एक वहीं पर गवाँ के बाहर एक कुमा है वहीं पर इसको लोहे के सग्ये गार से इसके सर्व पर मार रहा हुए मर्दे के बाद इसको हमने वहीं कुमे में डाल दिया जोनों अपराधी पुलीस के गिरफ्त में थे अब उनको जेल भेजा जा रहा है आगे इसकी करवाई की रही है